नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं जीडीएस यानी कि ग्रामीण डाक सेवक भर्ती के बारे में। एक नोटिफिकेशन छह जनवरी दो हज़ार तेईस को जारी हुआ है Government of India, Ministry of Communication, Department of Post यानी कि जीडीएस सेक्शन की तरफ से, और इसके आधार पर यह जानकारी दी गई है कि यहां पर जो एक्टिविटी है डेटा एंट्री और freezing of the vacancies by the divisions, divisions के माध्यम से डेटा एंट्री की जानकारी या जो भी वैकेंसी आने वाली है उसके बारे में आवेदन और नोटिफिकेशन जो है तेईस जनवरी दो हज़ार तेईस तक जारी किए जाएंगे। छह तारीख से सत्रह तारीख तक डिवीजन को काम दिया गया है कि ये सारी चीजें आप सॉर्ट आउट करें कि पिछले जितनी भी जीडीएस की वैकेंसी आई थी या जितने लोग रिटायरमेंट हुए हैं उसके आधार पर अब कितनी वैकेंसीज हैं अवेलेबल, और उसके आधार पर तेईस जनवरी दो हज़ार तेईस तक एक नोटिफिकेशन जारी किया जाए और जीडीएस की वैकेंसी निकाली जाए। तो अब यदि आप दसवीं पास हैं, दसवीं के आधार पर, चूंकि इसकी एक सबसे अच्छी खास बात यह होती है जीडीएस की वैकेंसी की कि इसमें किसी भी प्रकार का एग्जाम नहीं होता, इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस होती है वो आपके दसवीं के आधार पर होती है। तो जितने भी लोग केवल टेंथ पास हैं या टेंथ बेस से वो जॉब ढूंढ रहे हैं तो उनके लिए बहुत अच्छी जानकारी है कि जीडीएस की वैकेंसी अगेन आ रही है। और यहां पर यह हो रहा है कि जीडीएस की वैकेंसी आपको साल में दो बार देखने मिलेगी। जैसे पिछली बार अभी मई जून में आई थी, अब ये जनवरी में फिर से आ रही है। आने वाले छह महीने सात महीने के अंदर ये फिर से आएगी। तो ये एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और आवेदन करने के बाद आपके इसमें परसेंटेज जो है वो भी मायने रखते हैं कि किस परसेंटेज पे आपका सिलेक्शन होना है। ज्यादा से ज्यादा प्रेफरेंस आपको भरना है इस वैकेंसी के लिए। ये जब वैकेंसी आएगी इसके बारे में हम इसकी पूरी प्रोसेस के बारे में बात करेंगे, कैसे फॉर्म को भरना होता है, क्या प्रोसेस होती है, कैसे सिलेक्शन प्रोसेस होती है। जीडीएस से संबंधित और भी वीडियोस आपको इस चैनल पे लगातार मिलते रहेंगे। यदि इस वैकेंसी के लिए आपको कंप्यूटर सर्टिफिकेट की आवश्यकता है तो आप वो सर्टिफिकेट घर बैठे ही प्राप्त कर सकते हैं। हमारी संस्था है प्रयागदास तोमर कंप्यूटर एजुकेशन, जिसके माध्यम से आपको सर्टिफिकेट प्राप्त होगा। यह सर्टिफिकेट जीडीएस की वैकेंसी के लिए हंड्रेड परसेंट वैलिड है। इसके रिगार्डिंग मैंने बहुत सारे ऑलरेडी वीडियोस बनाए हुए हैं, यदि आप उन वीडियोस को एक बार देखना चाहते हैं तो हमारे इसी चैनल पर जाकर वीडियोस को जरूर देखें। और सर्टिफिकेट को प्राप्त करने के लिए हमारा ऐप है Computer Gyan Kendra, उसको जरूर डाउनलोड करें।